ed के सातवें समन से aam aadmi party में अफरा तफरी का माहौल मचा हुआ है। दरअसल जहां aam aadmi party के मंत्री ही खुद Kejriwal को जेल भेजने पर तरह तरह के बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि एक बार फिर से aam aadmi party ने भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार पर धमकी देने के आरोप लगाए हैं। आपने कहा है कि कांग्रेस के साथ गठबंधन करने पर दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किया जा सकता है। आपको बता दें कि राज्यसभा सांसद संदीप पाठक और दिल्ली सरकार के मंत्री saurabh bhardwaj और atishi ने एक साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दो टूक में कहा कि कांग्रेस से गठबंधन होकर रहेगा, चाहे Arvind Kejriwal को जेल में डाल दो। दरअसल आप नेता और स्वास्थ्य मंत्री saurabh bhardwaj ने कहा, मुख्यमंत्री Kejriwal को अगले तीन और चार दिन के अंदर गिरफ्तार करने का प्लान चल रहा है। उन्होंने कहा कि ये तैयारी सिर्फ राजनीतिक साजिश के तहत की जा रही है, क्योंकि aam aadmi party और कांग्रेस के बीच गठबंधन होने जा रहा है। ये नहीं चाहते कि ये गठबंधन हो। अब जब ये गठबंधन पर आम सहमति बनी है तो उन्हें cbi के जरिए अरेस्ट करने की तैयारी चल रही है। saurabh bhardwaj ने आगे कहा कि हमें सूचना मिली है कि अगर हम गठबंधन छोड़ दें तो गिरफ्तारी नहीं होगी। हम भाजपा और केंद्र सरकार को बताना चाहते हैं कि आप Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करना चाहें तो कर लें। Kejriwal और कांग्रेस का अलायंस India गठबंधन के अंदर होने जा रहा है, ये टूटने वाला नहीं है। वहीं आप सांसद संदीप पाठक ने कहा कि ये नई राजनीतिक परिस्थितियों को देखते हुए भाजपा ने अपनी रणनीति बदली है। भाजपा को लगता है aam aadmi party और कांग्रेस के बीच गठबंधन नहीं होगा। दरअसल संदीप पाठक ने कहा कि अब जब देश के हित में दोनों दलों ने गठबंधन करने का फैसला कर लिया है तो Arvind Kejriwal को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। उन्हें सीआरपीसी इकतालीस ए के तहत नोटिस जारी किया जा रहा है। जाहिर सी बात है कि संभव है कि Arvind Kejriwal को गिरफ्तार भी कर लिया जाए। पाठक ने कहा कि यदि Kejriwal को गिरफ्तार किया गया तो देश भर में लोग सड़कों पर निकल आएंगे। हम गिरफ्तारी और धमकी से डरने वाले नहीं हैं। वहीं दूसरी ओर atishi का कहना है कि हमें अंदेशा पहले से ही था कि Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किया जा सकता है। यही वजह है कि ed की तरफ से अब तक सात नोटिस भी भेजे जा चुके हैं। atishi ने कहा कि ed खुद कोर्ट गई, लेकिन अभी फैसला भी नहीं हुआ तो कानूनी अड़चन आ गई, इसलिए अब केंद्र सरकार cbi के जरिए Arvind Kejriwal को नोटिस भेजकर गिरफ्तार करने की तैयारी में है। atishi ने कहा, संभव है कि आज या कल तक cbi Arvind Kejriwal को नोटिस भी भेजे, लेकिन भाजपा को हम बताना चाहते हैं कि हम डरने वाले नहीं हैं।